hey guys what's up and welcome back to another video so guys आज की वीडियो में करने वाला हूँ यह वाली फोटो को एडिट लाइट रूम की मदद से इस वाली फोटो को मैं करूँगा कुछ इस तरीके से रिटच कंप्लीट रिटच होने वाली है वीडियो को पूरा लास्ट तक देखेगा सारे स्टेप्स में आपको डिटेखल में पूरा कम्प्लीट ली बताऊंगा इस वीडियो को देखने बाद आपको कोई भी डाउट नहीं करेंगे तो वीडियो को पूरा देखना सबसे पहले तो हम आपने लाइट रूम एप्लिगेशन के अंदर लाइट रूम एप्लिगेशन में अंदर सबसे पहले तो हमें साइड में काफ़ जारे टूल्स मिलते हैं हमें सबसे पहले तो लाइट एड्जस्मेंट करनी है यहां स से नहीं करनी है तो कव्स का टूल हम काफ़ जादा जने जो नहीं यूज करते मैं भी नहीं करता था पहले बड़िये काफ़ ज्यदा अच्छा टूल है एक अलगी टॉन देता है तो इसे हमेशा यूज करा गरो तो मैं ऐसे कुछ इस तरीके से कव को लगा रहा हूं अगर नह वो सेटिंग्स में एंद देखते हो हलकी सी टोन में मजा सा आ गया देखके कि हाँ भी इतनी अच्छी फोटो हो चुकी है अभी हमें यहां पर साइड में साइड में यहां पर मिल जाते हो अप्शन कॉंट्रास्ट बगारा के लाइट्स के तो यह आपको कैसे करने हैं देख सकते हो बैग्रोंड काफी जदा हाइलाइट से अच्छा लग रहा है तो मैं हाइलाइट इसमें एड़ करता हूं और जो शैडों हैं यह हमारे अब्जेक्ट पे काम कर रही है जो हमारा मोडल मतलब इसे रखेंगे तो यह हमारी कंप्लीट सेटिंग थी अभी हमें सिंपली कुछ एक बहुत अच्छी चीज़ करनी है मतलब आप देखके हरान हो जाओगे इसका हमें सेचुरेशन बिल्कुल कम करना है और जो वाइब्रें साइज को में फुली बढ़ा देना है मतलब मैं अच्छी चुरेशन और लूमिनेस बढ़ाने आगे वाला है जो सेम तूसे मैं से करना इसको भी क्योंकि यह दोनों फेस के लिए वर करते हैं एक लिप्स के लिए एक लिए यह आ जाता है हमारा डैग्रॉंड के लिए इसका भी हमें करना है लूमिनेस बढ़ाना है मैं इसको फास्ट पर इसलिए कर रहा हूं कि यह कुछ ज्यादा मतलब है नहीं इसमें कुछ बल्लब जो इंपोर्टेंट पार्ट है वहीं आपको वीडियो में दिखाऊंगा एंड सबसे पहले तो फोटो को बिफोर और आफ्टर करके दिखाता हूं काफी दा ओसम टोन आ इसको बाद में डन करते हैं जैसी मतलब आपको उच्छा लगी तो मैं देख लेता हूं मुझे कौन सी टोन प्रसंद आ रही है तो यह वाले टोन काफी जदा अच्छी लग रही है काफी जदा देख तो मतलब एक सब से मूडी सी ब्राउन सी एंड काफी इंप्रेसिव सी लग रही है तो इसे मैं डन कर लेता हूं और यहां से जो मारा लाइट रूम का अलमुस्ट सारा काम है वो खतम हो चुका बट एक जो लाइट से वो कौफी जदा मतलब एक्सपोजर है जो इसका काफी जदा बढ़ा हुआ तो इसको मैं कम कर रहा हूं उपर माइनस मतलब 0. 0.30 माइनस कर रहा हूं थोड़ी सी डार्क होगी फोटो में तो यह चोटी चीज़ों का ध्यान रखा करो फोटो में एंड टैक्सचर बगार इसको आप बाद में एड़ करना मतलब एक स्टैप और मैं बताऊंगा उसके बाद आप कर लेना टैक्सर बगारा को एंड सिंपल मिलता है यहां पे जाना है नीचे में डिस्क्रिप्शन में आपको एक पिंजी दूंगा सिंपल सा पीएंजी है वह आपको पीएंजी दूंगा और उसको आप डबल एक्सपोर से एड़ कर लेना यह व्यां से अध्ड करने कबाद इसको आपको अर्ट पर रखना है डार्क बड़ा जन है जिसे मारी फोटो की जिए धोड़ी डार्क डार्क सी हो जाएगी एंड थोड़ा संसा भी काफी अच्छा सा लगेगा आपके सामने हैं चाहे तो जाधा कम भी कर सकते हो बट थोड़ा 75 के करीब ही 75 स्वरी 60 या 65 के क्रीब है तो यह काफी अच्छा लग रहा है है मतलब आपके सामने है कुछ हमने कुछ ज्यादा नहीं किया कुछ सिंपल से छोड़े से स्टैप थे एंड फोटो हमारी एकदम मौसम से हो गई है अभी थोड़ा हमारा फेस है जो वह थोड़ा डार्क डार्क सा हो गया उसे में थोड़ा सा लाइट करने पिल्कुल थोड पर ना है अब कपड़ों पर ना मतलब हम ओली फेस पर करने इसको यहां से चाहिए तो आप आइसवाला मौड ओं करके से आप देख सकते हो कहां पर एड़ हुई है तो यहां से हमारा काम हो चुका है ड़न एंड इसके वाद हमें करना के है खोड़ो देख से तो काफी ओसम तो यहां से अच्छे से हो रही है यहां से सही है एंड इसका हमें थोड़ा सा brightness contrast and saturation तो आगे बहुत हैं से थोड़ा से कम करें स्टेक्ट्र को थोड़ा से बढ़ा रहा हूं यहां से हमारा काम हो गया है अगर आप चाहिए तो फोड़ाल का बढ़ा के देख लेना मतलब यह चीज़ आपकी मतलब पसंद पर डिपेंड करती है यहां से हमारे फोटो जब पूल डन हो चुकी है जस्ट टू सेटिंग स्टेप्स जो भी आप बोल सकते हैं इसमें हमने फोटो को एक दूंतर मस तरीके से एक रीटचिंग कम्प्लीट रीटचिंग दे दी है मैं मिलता हुआ आपसे नेकस्ट वाले वीडियो में तब तक के लिए allen show